हेलो गाइस, कैसे आप सब? स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं Senpai Network और आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही एंटिसिपेटेड टॉपिक के बारे में। तो इस साल में हमें India में बहुत सारे एनिमे ऑफिशियली देखने को मिला है और बस इतना ही नहीं, आप सबको तो पहले से ही पता है कि इस महीने को ही फेट ग्रैंड ऑर्डर का मूवी रिलीज होने वाला है पीवीआर में, और साथ ही साथ माई हीरो एकेडेमिया मूवी और स्वॉर्ड आर्ट ऑनलाइन मूवी के रिलीज के बारे में भी ऑलरेडी खबर हो चुका है। अगर आप सोशल मीडिया में इस चीज के बारे में लोगों का बात देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे लोग इन सिंपल रीजंस की वजह से ही सोच रहे हैं कि एनिमे India में मेन स्ट्रीम हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। 2019 में जब पहली बार के लिए Dragon Ball Super Broly India में आया था, उसके बाद अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि पीवीआर ने ही एक कोशिश किया है और अपकमिंग जो फिल्म्स आ रहा है वो भी पीवीआर ही कर रहे हैं और सिर्फ हमें पॉपुलर एनिमे फिल्म्स ही देखने को मिल रहा है। हम कोई भी एनिमे सीरीज साइमल्टेनियसली देख नहीं पा रहे हैं, इसलिए इसे मेन स्ट्रीम कहना गलत होगा। इसी बीच 2020 के दौरान Akatsuki Entertainment नाम के एक जापानीज कंपनी ने यह फैसला लिया था कि वो जापानीज कंटेंट को India में अवेलेबल करना शुरू करेंगे, लेकिन सच कहे तो वो फैसला बस एक फैसला ही रह गया था, क्योंकि कई महीनों के लिए हमें Akatsuki Entertainment से कुछ भी जानने को नहीं मिला था। लेकिन उसके बाद 2021 के अगस्त के दौरान जाके हमें जानने को मिला कुछ कमाल के न्यूज, और अगस्त से ही हमें ये सब न्यूज Akatsuki Entertainment से जानने को मिला है। लेकिन ये सारे न्यूज क्या हमारे लिए होगा गुड न्यूज या बैड न्यूज, जानने के लिए वीडियो का अंत तक देखिए। तो India में एनिमे और एनिमेशन कंटेंट को आगे बढ़ाने के लिए अकात्सुकी ने कुछ बहुत ही बड़े फैसले लिए हैं। आपको पता ही होगा कि ऑलरेडी लिंक्डइन और ट्विटर में Akatsuki India का दो प्रोफाइल आ चुका है और साथ ही साथ उनका India का ऑफिशियल साइट भी बन चुका है जिसका नाम है akatsuki dot in. और उन्होंने India में रिसेंटली एक सर्वे कंडक्ट किया था और अक्टूबर में हमें उनका रिजल्ट जानने को मिला है। तो उस सर्वे का नाम था what Indian parents want from animated content for kids. तो जब मैंने पहली बार के लिए सर्वे का नाम देखा और नाम में देखा कि है इंडियन पेरेंट्स, तब मुझे लगा कि यार एनिमे के ऊपर सर्वे करवा रहे हो तो फिर एनिमे फैन से करवाओ। मतलब देखो, जियो आने के बाद से हर एक बच्चे को पता है कि इंटरनेट क्या है और ये भी पता है कि इंटरनेट में क्या-क्या चीज हमें देखने को मिल सकता है। उसके बाद टीवी वाले जो सब सेंसरशिप करते हैं वो सब मीनिंगलेस ही है, लेकिन ये सब एनिमे रिलेटेड सर्वे पेरेंट्स के साथ करना बहुत ही अजीब है। लेकिन सर्वे डिसअपॉइंटिंग नहीं था क्योंकि अकात्सुकी ने बहुत ही प्लानिंग के साथ सर्वे किया था। तो सर्वे का टारगेट ये था कि वो लोग जानना चाहते थे कि कौन से प्लेटफॉर्म में अगर एनिमे को अवेलेबल किया जाए तो फिर लोग देखेंगे। Netflix, Amazon Prime, Disney Plus Hotstar जैसे जायंट ओटीटी प्लेटफॉर्म्स एग्जिस्ट करने के बावजूद भी 26% वोट्स मिला television नेटवर्क्स को।
और हमेशा की तरह फ्री फॉर ऑल YouTube को मिला 76% वोट और नेटफ्लिक्स को मिला 57% वोट। तो अभी के लिए मैं नेटफ्लिक्स को हटा देना चाहता हूं क्योंकि मुझे नहीं लगता Akatsuki Entertainment वाले नेटफ्लिक्स के साथ कोई भी ऐसा काम करेंगे। जितना दूर मुझे लगता है ज्यादा से ज्यादा चांस है टीवी और YouTube का, क्योंकि जब अकात्सुकी ने कंजम्पशन हैबिट्स के ऊपर टेस्टिंग किया तब उनको पता चला कि डिवाइसेस के अंदर 60% लोग प्रेफर करते हैं television, 49% स्मार्टफोन और 24% लैपटॉप्स। इसलिए मुझे लगता है कि television में आने का चांसेस ज्यादा है, लेकिन उसके पीछे भी एक कैच है जिसके बारे में मैं बाद में बात करूंगा। तो थैंक्स टू पेंडेमिक एनिमेशन का ग्रोथ India में बहुत ही ज्यादा बढ़ा है और इस सर्वे से हमें यह भी पता चला है कि बच्चे ज्यादा से ज्यादा एनिमेशन को प्रेफर कर रहे हैं ओवर अदर एंटरटेनमेंट्स, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है India में एनिमे आने के लिए। और बाद में एक और इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर सर्वे किया गया है जो कि बेसिकली है कैटेगरी। तो 60% लोगों ने प्रेफर किया है एंटरटेनमेंट को, 45% लोगों ने प्रेफर किया है what makes their kids happy, और उसके बाद है एजुकेशनल, मॉरल और सबसे लोएस्ट था लोकल एनिमेशन, जो कि एक बहुत ही अच्छा साइन है। मतलब हाँ, एटलीस्ट ये इंडियन बवासीर एनिमेशन तो देखना नहीं पड़ेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि एंटरटेनमेंट और what makes their kids happy को सबसे ज्यादा वोट मिला, क्योंकि यही एनिमे के लिए ज्यादा मायने रखता है। तो नेक्स्ट में हमें ये जानने को मिला है कि मैक्सिमम बच्चे अनसुपरवाइज्ड एनिमेटेड कंटेंट देखते हैं, यानी कि एनिमे। तो ये एक ऑब्वियसली अच्छा साइन है, इससे एनिमे India में आसानी से आ सकता है। लेकिन अब मेन प्रॉब्लम ये है कि कौन से लैंग्वेज में एनिमे दिखाया जा सकता है या फिर कहां पर दिखाया जा सकता है। तो सर्वे से ये पता चल रहा है कि ज्यादातर लोग प्रेफर कर रहे हैं इंग्लिश, तमिल, तेलुगु और बांग्ला को। हिंदी डिस्क्राइब किया गया नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली हिंदी में आएगा ही, क्योंकि कम ऑन ये India है। और जैसा कि मैंने कहा television और YouTube में आने का चांसेस ज्यादा है। जी हाँ, YouTube में आने का चांसेस बहुत ही ज्यादा है क्योंकि ज्यादातर लोग YouTube में देखना ही पसंद करते हैं। इसका एक एग्जाम्पल आप देख ही सकते हैं पोकेमॉन एशिया हिंदी के चैनल में पोकेमॉन के हर एक एपिसोड्स का व्यू। और television की अगर बात करें तो फिर कहना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ज्यादातर television चैनल का रेटिंग अप टू 14 तक ही है, मतलब जो कि किड्स कंटेंट दिखाते हैं। लेकिन आपको पता ही है कि ये सब किड्स चैनल ऐसे शोज को सेंसरशिप करते हैं कि देख के लगता है कि बेबी टीवी का शो है। लेकिन सच कहे तो कार्टून नेटवर्क एक अच्छा कैंडिडेट बन सकता है क्योंकि वो लोग पहले भी पीजी गाइडलाइंस देते थे और अब वो जब हैरी पॉटर मूवीज को दिखा रहे हैं वो तब ऊपर पीजी लोगों को रख देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर वो लोग अटैक ऑन टाइटन दिखाए तो फिर ऊपर टीवी एमए का लोगो रख देने से ही बात बन जाएगा। मतलब तब कोई कुछ नहीं कह सकता कि तुम मैच्योर चीज दिखा रहे हो, क्योंकि उन्होंने पहले से ही ऊपर एक डिस्क्लेमर दे रखा है।
तो सच कहे तो अभी भी कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है। ये प्रोसेस बहुत ही लॉन्ग प्रोसेस हो सकता है, लेकिन फिर भी उम्मीद ये है कि जितना जल्दी हो सके Akatsuki Entertainment हमारे पास एनिमे ले आएंगे। लेकिन गाइस आपको क्या लगता है क्या हो सकता है, Akatsuki Entertainment आखिर कैसे India में एनिमे को लाके दिखा सकते हैं? आपका ओपिनियन हमें नीचे बता दीजिए। ऐसे तरह तरह की videos के लिए हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।